नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल sociology विद मनीष पर। डियर फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे आज विचलन से संबंधित मुद्दों पर, और ये टॉपिक आपके सिलेबस में मैच करता है यूजीसी net JRF exam के लिए, साथ ही assistant professor के लिए और पीजीटी के लिए। तो यानी कि बहुत ही मल्टी डायमेंशनल वैल्यूएबल लेक्चर होने वाला है। आप लोग अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के, के साथ इसे शेयर करें, आप उनके साथ अपनी प्रतिबद्धता दिखाएं, चैनल के साथ अपनी प्रतिबद्धता दिखाएं। मेरी तरफ से किसी भी प्रकार की कमी नहीं की जा रही है। और अगर आप हमारा पेड ग्रुप लेना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में फीस डिटेल वगैरह सब दी हुई होती है, आप उसे ज्वाइन करके ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित हो सकते हैं और आगामी परीक्षाओं के लिए तैयारी कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स, लेक्चर स्टार्ट करते हैं। विचलन से संबंधित मुद्दे, और इसका पार्ट टू भी आएगा, ये पार्ट वन है। तो सबसे पहले जॉनसन ने कहा था, जॉनसन ने कि विपथगामी व्यवहार मात्र ऐसा व्यवहार नहीं है जिसमें किसी मानदंड का उल्लंघन है होता है हो, बल्कि उल्लंघ वह उल्लंघन करता हो। यानी कि विचलन जो है, विपथगामी व्यवहार मतलब है मिसबिहेव एक तरीके से, ऑफ द ट्रैक बिहेव, है ना, कि जो हम सामाजिक प्रतिमानों के विपरीत में जाकर जो व्यवहार करते हैं उसे विपथगामी व्यवहार कहते हैं। तो उसमें जॉनसन कहते हैं कि विपथगामी व्यवहार मात्र ऐसा व्यवहार नहीं है जिसमें किसी मानदंड का उल्लंघन होता हो, अपितु वह उल्लंघन करता हो, यानी कि जानबूझकर ऐसी घटनाएं की जाएं, जानबूझकर इस तरीके की गतिविधियों को अंजाम दिया जाए, अनजाने में कुछ ना होता हो। क्लियर हो गया। फिर हम लोग बात करेंगे फेरिस क्या कहते हैं। फेरिस फेरिस कहते हैं सामाजिक विघटन मानवीय संबंधों के प्रतिमानों एवं कार्यों पर पड़ने वाली बाधा का नाम है। जो सामाजिक विघटन है वो मानवीय संबंधों के प्रतिमानों एवं कार्यों में पड़ने वाली बाधा का नाम है। सामाजिक प्रतिमान क्या है? सामाजिक नियमों का पालन करना। सामाजिक नियम क्या क्या है? डेली जो रूटीन में हम लोग फॉलो करते हैं आदतें, व्यवहार, अपने से बड़ों से, अपने से बराबर से, अपने से छोटे से, टीचर का, समाज का, परिवार का, पड़ोस का, ये सब हैं सामाजिक प्रतिमान, सोशल वैल्यूज।
और उनको अगर हम फॉलो ना करें तो। फिर इलियट एंड मेरिल क्या कहते हैं, ये भी बहुत, ये सब पूछा गया है भाई, ये कहते हैं कि सामाजिक विघटन एक प्रक्रिया है, सामाजिक विघटन एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है, जिसके द्वारा एक समूह के सदस्यों के बीच में संबंध टूट जाता है। मतलब एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक समूह के जो सदस्य हैं उनके बीच में संबंध है वो टूट जाता है। बिल्कुल सही बात है कि अगर कोई ऐसी गतिविधि की जाए, ऐसी गतिविधि की जाए जिससे आपस में व्यवहार ना बना रहे तो संबंध तो टूट ही जाएंगे। मान लो किसी की शादी में जाकर, दोस्त की शादी में जाकर शराब पी लेना, शराब पीकर बवाल करना, हर्ष फायरिंग कर लेना, हर्ष फायरिंग करना, ठीक है, ये सब क्या है, विपथगामी व्यवहार है। फिर हम लोग लक्षणों पर बात करेंगे कि कैसे ये होता है। तो सबसे पहले सामाजिक आदर्शों का महत्व जब कम होने लगता है, सामाजिक आदर्शों का महत्व कम होने लगता है। जैसे आजकल क्या है कि लोग किसी भी तरीके से, किसी भी प्रकार से अपने आप को जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं, चाहे तो रास्ता पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, उसकी कोशिश नहीं करते। यानी कि गांधी जी की बातों पर विश्वास नहीं करते, मान लो, ऐसे आप कह सकते हैं। फिर रूढ़ियों संस्थाओं में संघर्ष, रूढ़ियों संस्थाओं में संघर्ष हो जाए, यानी कि जो पहले से प्रथाएं, परंपराएं चली आ रही हैं उनमें और जो संस्थाएं नवीन हैं, जैसे मान लो विवाह है, परिवार है, इनमें बेमेल संबंध हो जाए। जैसे परिवार का अपस्वरूप कैसा है, एकाकी। अब जैसे मान लो एकाकी परिवार का स्वरूप है तो जाहिर सी बात है कि मेरे माँ बाप ने मुझे सिखाया, मैं वही जानूंगा। मेरे दादाजी ने, मेरे बड़े पापा जी ने, मेरे बुआ ने, मेरे बराबर के भाइयों ने, थोड़ा बड़े भाइयों ने जो सिखाए वो सीखने से मैं वंचित रह गया। तो मैं, मेरा एक लिमिटेड समाजीकरण हुआ है, ठीक, और मैं एकाकी परिवार में पला बढ़ा हूँ, तो ये एक, एक कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है, ठीक है, ये चीज़ बताई जा रही है। फिर परिस्थिति और भूमिका की निश्चितता, कि हर व्यक्ति को अपने जो अपनी आइडेंटिटी क्राइसिस से गुजरना पड़े, हर व्यक्ति को आइडेंटिटी, आइडेंटिटी क्राइसिस से गुजरना पड़े। तो ये चीज़ है कि समाज में मेरा कोई वैल्यू नहीं है, कोई समाज में मुझे तवज्जो नहीं देता। अगर ऐसा होने लग जाए तो लोग क्या करेंगे, कोई भी रास्ता, कोई भी रास्ता अपनाएंगे फेमस होने के लिए। जैसे अभी एक के आर के, के आर के ये हैं जो रिव्यू करते हैं फिल्मों का, इन्होंने सलमान खान की फिल्म का भद्दा रिव्यू किया और उन्होंने क्या किया, मानहानि का जो है, मानहानि का दावा ठोक दिया इनके ऊपर, के आर के पर, है ना। इसी तरीके से टी आर पी बढ़ाने के लिए, टी आर पी बढ़ाने के लिए सुशांत सिंह वाले मामले पर जो किया गया है ना, अर्णव के द्वारा, पत्रकार हैं जो, तो इस तरीके की चीज़ें की जाती हैं। आगे बढ़ते हैं, वैयक्तिक विघटन के बारे में आते हैं। हम लोग बात करते हैं सामाजिक विघटन के प्रकारों पर। सामाजिक विघटन के प्रकारों पर तो पहला प्रकार है वैयक्तिक विघटन, इंडिविजुअल, ठीक है। तो इसमें वैयक्तिक विघटन कैसे हो सकता है? अपराध के द्वारा हो सकता है, बाल अपराध के द्वारा हो सकता है, शराब पीना, वैश्यावृत्ति, ये सब जो कारण हो सकते हैं, इत्यादि कारण हो सकते हैं वैयक्तिक विघटन के। निजी विघटन आपका हो रहा है, जैसे किसी व्यक्ति ने इस तरीके की हरकतों को जो है अपनाना शुरू किया, जैसे कार चोरी करना शुरू कर दोगे, कार चोरी करना, मोबाइल चोरी करना, सोना चोरी करना, तो उससे सामाजिक विघटन नहीं हो रहा है। हाँ, उसकी शुरुआत जरूर है, लेकिन वो निजी तौर पर आप करें, हो सकता है बाकी समाज सही दिशा में जा रहा हो। तो मावर नामक एक समाजशास्त्री हैं, वो इसके प्रकार बताते हैं वैयक्तिक विघटन के, ये पूछे गए हैं इसलिए याद रखिएगा। पहला है सृजनात्मक वैयक्तिक विघटन, है ना, ऐसे व्यक्ति या ऐसा, ऐसा सृजनात्मक वैयक्तिक विघटन, ऐसे व्यक्ति अति भावना के कारण समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं। सकारात्मक वैयक्तिक विघटन, जैसे गांधी जी अपनी सार्वजनिक जिंदगी को छोड़ दिया, सार्वजनिक जिंदगी को छोड़ दिया, पारिवारिक जिंदगी को छोड़ दिया और सार्वजनिक जिंदगी को अपना लिया, ठीक है। और तमाम ऐसे लोग हैं, जैसे आपने देखा होगा रामकृष्ण मिशन में एक से बढ़कर एक लोग जो है आ जाते हैं, जो पता लगा एम फिल पी एच डी किए हुए हैं ब्रिटेन, जर्मनी, फ्रांस से, और उसके बाद वो बाबा बन जाते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें जो समाज की भलाई के लिए काम करना चाहते हैं। फिर व्याधिकी वैयक्तिक विघटन, व्याधिकी वैयक्तिक विघटन जैसे किसी को शारीरिक दुर्बलता का शिकार हो जाए कोई व्यक्ति, तब भी ऐसा होता है। जैसे किसी पर एसिड अटैक हो जाए, ठीक है, कोई एक तो उसके पैर कट जाएं एक्सीडेंट में, हाथ कट जाए, मुंह अजीब सा हो जाए, है ना, ये सब तमाम तरीके की चीज़ें हैं। फिर दूसरा है सामूहिक विघटन। वैयक्तिक विघटन मेरे ख्याल से एकदम क्लियर होगा, किसने दिया है? मावरर ने दिया है, उसके प्रकार बताएं। सामूहिक विघटन, सामूहिक विघटन में हम लोग बात करते हैं, इसमें क्या है, संपूर्ण समाज का विघटन होता है, संपूर्ण समाज का विघटन होता है और उसके चार प्रकार हैं। पहला है प्राथमिक तनाव, जिसमें पति पत्नी के तनाव का परिवार में बच्चों पर प्रभाव पड़ता है। दूसरा है द्वितीयक तनाव, द्वितीयक तनाव में क्या है, आर्थिक कारणों से परिवार पर प्रभाव पड़ता है, आर्थिक कारणों से तनाव जब होने लग जाए। तीसरा है सामुदायिक कारण, यानी ऐसी जो कुछ घटनाएं या व्यवहार जिसे समाज प्रभावित होने लग जाए। और चौथा है सोरोकिन, जिसे क्राइसिस ऑफ our as कहते हैं, जिसमें वो बताते हैं कि एक पीढ़ी में जब इस तरीके की दिक्कतें होने लग जाएं।
आगे बात करते हैं फ्रेंड्स, लैमर्ट, इनके बारे में पूछा गया है। इनकी पुस्तक है सोशल पैथोलॉजी, लैमर्ट की सोशल पैथोलॉजी इनकी पुस्तक है। उसमें दो प्रकार के विघटनों की बात करते हैं, प्राथमिक विघटन और द्वितीयक विचलन। प्राथमिक विचलन और द्वितीयक विचलन की बात करते हैं। लैमर्ट की पुस्तक है सोशल पैथोलॉजी, सोशल पैथोलॉजी, प्राथमिक विचलन और द्वितीयक विचलन की बात करते हैं। लैमर्ट प्राथमिक विचलन और द्वितीयक विचलन की बात करते हैं, एकदम याद रखिएगा। अब बात करते हैं हम लोग विचलन पर। पहले हम लोगों ने विघटन पर बात करी, डिसऑर्गेनाइजेशन कहते हैं इंग्लिश में विघटन, और अब बात करेंगे विचलन पर, और फिर बात करेंगे aids पर। और इससे जुड़ा दूसरा, इस टॉपिक से जुड़ा दूसरा वीडियो भी आएगा। विचलन क्या है? सांस्कृतिक लक्ष्य और संस्थागत साधनों में असमानता। सांस्कृतिक लक्ष्य और संस्थागत साधन क्या है, पहले बता चुके हैं। संस्थागत साधन यानी जैसे आईएएस बनना है सही रास्ते से, लक्ष्य भी सही है, साधन भी सही है। दूसरा है आईएएस बनना है किसी भी तरीके से बनना है, लक्ष्य सही है, साधन को गलत अपना लिया जाए, चोरी चमारी घूस देकर कुछ भी करके, ठीक है। तो ये ये हुआ सांस्कृतिक लक्ष्य और संस्थागत साधनों में बेमेल संबंध। और ऊपर क्या है, लक्ष्य भी सही रहे और साधन भी सही अपनाए, यानी मेहनत करके करें, तो उसे कहा जाएगा अनुलोम संबंध। विचलन को मार्क्स अलगाव कहते हैं, कार्ल मार्क्स अलगाव कहते हैं। दुर्खीम इसे आदर्श विहीनता कहते हैं, ये चीज़ें पूछी जाती है। और मर्टन इसे विचलन कहते हैं या एनोमी कहते हैं, मर्टन इसे विचलन कहते हैं। मर्टन आगे कहते हैं विचलन है तो समाज और संरचना दोनों उत्तरदायी हैं, यानी जो हमारी सामाजिक संरचना है और जो समाज है दोनों उत्तरदायी है। सामाजिक संरचना का अंग है समाज, समाज का अंग है सामाजिक संरचना, और सामाजिक संरचना की जो विभिन्न इकाइयां हैं उसमें ऐसा देखा जाता है। जैसे आप लोग कई फिल्में देखते होंगे कि एक्टर बनना कुछ चाहता था, बन वो कुछ गया और फिर वो एकदम विकराल रूप उसने धारण कर लिया। तो इस तरीके से समाज और सामाजिक संरचना दोनों जिम्मेदार हैं। जैसे कोई व्यक्ति एक बार चोरी कर ले या कोई किसी से कोई गलती हो जाए तो माफ़ करने की जगह उस पर लेबल लगा देना, माफ़ ना करना। तो हम लोग विचलन के कारणों को देखते हैं कि क्यों विचलन होता है, सामान्यतः क्यों सर्वाधिक विचलन होता है। इंटरेस्टिंग है। पहला है गलत समाजीकरण। गलत समाजीकरण, मान लो गलत समाजीकरण कि कोई बच्चा कोई बच्चा नकारात्मक परिस्थितियों में रहता हो, जैसे किसी का फादर शराब पीते हो बचपन से ही, तो दूध की जगह मुंह में शराब लगा दें, तो जाहिर सी बात है उस, या ऐसे वातावरण में रहे जो नकारात्मक रूप से हो, तो फिर वो, वो भी उसी तरीके से बन जाएगा। वो जाहिर सी बात है आगे सही इंसान होने की बहुत कम संभावना है। अगला है नकारात्मक प्रतिमान, यानी नकारात्मक प्रतिमान क्या है, जैसे मिर्जापुर के, बार बार मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, मुन्ना भैया, मुन्ना भैया वाला एग्जाम्पल बनने की कोशिश करना, या हथौड़ा, हथौड़ा त्यागी, हथौड़ा त्यागी, पाताल लोक वाला, इस तरीके के आजकल लोग बनने की कोशिश कर रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, नकारात्मकता आती है समाज में। इसमें अगला पॉइंट क्या है कि परिस्थिति और भूमिका में असमानता हो जाए, परिस्थिति और भूमिका में असमानता हो जाए, है ना। इसका ये मतलब हुआ परिस्थिति और भूमिका में असमानता कि कोई व्यक्ति, परिस्थिति क्या है और भूमिका क्या है, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, है ना, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अब जैसे मान लो अभी कोविड के टाइम पर आप समझ सकते हैं, कोविड के टाइम पर मैंने पेपर में पढ़ा कि एक जो है डीएसपी ने अपनी नौकरी छोड़ दी, डीएसपी ने अपनी नौकरी छोड़ दी क्योंकि वाइफ को कोविड हो गया और उनको महोदय को छुट्टी नहीं मिली, छुट्टी नहीं मिली, तो इन्होंने वाइफ को जो है बचाने के लिए, उनकी सेवा के लिए जो है अपना सस्पेंड, वो जो है क्या कहते हैं, रिजर्वेशन लेटर दे दिया कि मैं रिजाइन करता हूँ। इस तरीके की चीज़ें। तो यह है कि परिस्थिति और भूमिका में असमानता होने पर भी विचलन हो जाता है। तो आगे बात करते हैं, अगला पॉइंट है सामाजिक प्रतिमानों की अस्पष्टता, यानी जो जहां पर भी सोशल वैल्यूज, सोशल वैल्यूज स्पष्ट ना हो। जैसे मान लो कि जैसे एक व्यक्ति है जो फॉर्च्यूनर से चल रहा है, एक व्यक्ति है जो बाइक से चल रहा है या साइकिल से चल रहा है। अब ये फॉर्च्यूनर वाला चोर है लेकिन विधायक है, चोर था लेकिन अब विधायक है, तो लोग क्या करेंगे, इसके आदर्शों को मान के चलेंगे ना। और जो ये महोदय साइकिल से चलते हैं, सामान्य व्यक्ति थे, ईमानदार थे, तो लोग किसको आदर्श मानने लग जाएंगे, इसको मानने लग जाएंगे, ये कहेंगे बेवकूफ़ टाइप आदमी। तो यानी कि सामाजिक प्रतिमान की अस्पष्टता हो, इतने स्ट्रिक्ट और इतने जो है मजबूत सोशल वैल्यूज़ हों कि चाहे कोई व्यक्ति चोर विधायक क्यों ना बन जाए, उसको तवज्जो नहीं मिलनी चाहिए, तब जाकर आसानी होगी। फिर प्राधान्यता, जिसका जितना दबदबा कायम होता है उस हिसाब से लोगों को झुका लेता है। अगले टॉपिक पर आते हैं जिसे aids कहते हैं, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम।
Acquired immuno deficiency syndrome, AIDS. इसमें जब किसी व्यक्ति को aids होता है तो उसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता घट जाती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता घट जाती है। क्योंकि जो डब्ल्यूबीसी है, व्हाइट ब्लड कार्पसल्स, हिंदी में श्वेत रक्त कणिकाएं, श्वेत रक्त कणिकाएं, श्वेत श्वेत रक्त कणिकाएं प्रभावित होने लग जाती हैं। तो इससे व्यक्ति में जो इम्यून सिस्टम है वो कमज़ोर हो जाता है और कोई भी व्यक्ति छोटी से छोटी बीमारी से, जिसको aids जैसे लक्षण आने लग गए हों, वो उससे बीमार होने लग जाता है। इसका सबसे पहला केस अमेरिका में देखा गया था 1981 में, तो पता रहना चाहिए कहाँ देखा गया था, पिछले पूछ लेगा पीटी में। मैंने जैसा कि बताया डब्ल्यूबीसी प्रभावित होती है। भारत में मद्रास चेन्नई में सबसे पहला मामला देखा गया और इसके लिए एक टेस्ट होता है एलाइजा टेस्ट, ये ब्लड टेस्ट होता है, एलाइजा टेस्ट होता है। इसके माध्यम से किसी व्यक्ति में इस तरीके के लक्षण उभर रहे हैं क्या, या aids हो गया है क्या, उसकी जांच करते हैं। भारत पूरी उन्नीस सौ सत्तासी में aids नियंत्रण कानून बनाया गया था। 1987 में aids कंट्रोल कानून बनाया गया था और उन्नीस सौ बानवे में दुनिया में aids, नेशनल aids कंट्रोल संगठन या ऑर्गेनाइजेशन कह सकते हो बनाया गया था, ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था। मुंबई में aids के शोध के लिए चिकित्सा केंद्र भी खोला गया और मुंबई के पुणे में ही या पुणे में राष्ट्रीय शोध संस्थान, राष्ट्रीय aids शोध शोध संस्थान, aids शोध संस्थान खोला गया। एक दिसंबर को, एक दिसंबर को ये बहुत पूछा जाता है, एक दिसंबर को राष्ट्रीय aids दिवस या aids दिवस के रूप में इसे हम मनाते हैं। इसके लक्षण क्या हैं, जैसे कैसे हम पता करेंगे aids हो गया, जैसे दस्त लगना, निरंतर बुखार बने रहना महीनों महीनों तक किसी को खांसी आती रहे और उसे भूलने की आदत लग जाए। इसके कारण क्या है कि किसी इन्फेक्टेड व्यक्ति से शारीरिक संबंध बनाना, किसी संक्रमित व्यक्ति से शारीरिक संबंध बनाना, नशे की आदत लगना, दूषित इंजेक्शन, दूषित इंजेक्शन लगा लेना जिसमें निडल या सुई जो है कई लोगों को लगा दी जाए ऐसा कुछ, और बार-बार रक्त चढ़वाना और सुई का प्रयोग री दोबारा रीयूज कर लेना, रीयूज कर लेना सुई को, ये सब ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से सामान्यतः aids हो सकता है। तो फ्रेंड्स, हमने ये वीडियो बनाया है, आप लोग अपने रिप्लाई द्वारा हमें बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you very much. जय हिंद। Let's do it.